हाई गाईज इलेक्ट्रोनिक वेस्ट क्या है? ये कितनी बड़ी प्रॉब्लेम बन सकती है फ्यूचर में? आपके लैप्टॉप में और स्मार्टफोनों में कितना गोल्ड है? आप देख रहें मिस्टर डियाई वाइकिंग चलिए शुरू करते हैं टेक्णलोजी की दुनिया में हम बहुत तरक्की कर रहे हैं पर मेन प्रॉब्लेम यह है कि इलेक्ट्रोनिक वेस्ट का क्या करें? एक सॉलीशन है हम इसको रिसाइकल कर सकते हैं हमारी इलेक्ट्रोनिक डिवाइसेस में बहुत से मेटल्स भी मिलते हैं जैसे कि आयन, मर्क्यूरी, लेड, कॉपर, इन मेटल्स को हम रिसाइकल भी कर सकते हैं, बट इन में एक नोबल मेटल भी मिलता है, जो की है गोल्ड, हाँ, गोल्ड, बेसिकली देखा जाए तो सिम कार्ड्स, हेड़फोन्स, इयरफोन्स और स्मार्टफोन्स, या तो कि लैट लैटॉप का डिससेंबलिंग किया था, तो आईए मदर बोर्ड में देखते हैं, कि कितना सोना है, अगर डिससेंबलिंग का वीडियो नहीं देखा, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से देख लीजिया, क्या ये मदर बोर्ड हमें सोना देगा, द wireless adapter है यह देखिए मैं इसको निकालता हूँ यह देख सकते है और और एक दिखाता हूँ यह इसका एक processor है आप देख सकते हैं इदर आपको दिख रहा होगा यह सोने की तारे इसमें लगी है तो और कहां कहां होता है चलिए देखिते हैं गोल्ड के वज़े से इन डिवाइस इसको अच्छी connectivity मिलती है यह जो इसके IC चिप्स है इनमें भी सोने की तारे ही लगी होती है इससे बहुत अच्छी connectivity मिलती है आप देखी सकते हैं इदर भी सोने की तारे हैं इस तरीके से गोल्ड की तारे है बोल्ड की recovery करी जा सकती है यह तो बात हुई laptop की अब देखते है इस टेलीफोन की motherboard में क्या निकलता है मैंने इसे पहले ही disorder करा यह इदर coating भी है सोने की आप देखी सकते हैं इस तरह से सोने की और other metals की recovery करी जा सकती है मेरे पास में बाकी के भी कुछ motherboards है बट इसमें ज्यादा तो low high यूजवा iron इस तरह से हम metals की recovery आसानी से कर सकते हैं पर यह जो metals है इन्हें recover करना इतना भी आसान नहीं है इन्हें बहुत scientific तरीके से recover करना पड़ता अलग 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 प्रकार के वो अलग अलग प्रकार के chemicals का यूज़ करना पड़ेगा तब यह हासिल कर सकते हैं यह भी सब gold coated है पसंद आए तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए thanks for watching